अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel A N kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी आलू पालक रोल्स जो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर पालक लिया है, उसको अच्छे से वॉश करके कट कर लिया है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर एक आलू लिया है, उसको अब हम छिलका निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आलू मैंने अच्छे से छील लिया है। अब ग्रेटर की मदद से हम ग्रेट कर लेंगे आलू को। यहाँ पर मैंने एक बोल में पानी ले लिया है। आलू को हम इसमें वॉश कर लेंगे ताकि इसका सारा स्टार्च अच्छे से निकल जाए। एक बोल में मैंने पालक ले लिया है। अब हम उसमें half spoon ginger garlic paste add कर देंगे, थोड़ा सा हल्दी powder, half spoon red chilli powder भी ऐड कर देंगे। साथ ही साथ हम थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड कर देंगे, नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, और हमने जो ग्रेट करके आलू रखे थे वो भी इसमें मिला लेंगे। उसके बाद इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें एक कटोरी बेसन ऐड कर देंगे। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा मैदा भी इसमें ऐड कर सकते हैं बाइंडिंग के लिए। उसके बाद इसको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा आलू और पालक का बैटर रेडी हो गया है। अब हम रोल्स तैयार कर लेंगे। इस तरीके से थोड़ा सा हाथ में पोर्शन ले लेंगे और रोल्स बनाते जाएंगे। उसके बाद हम ब्रेड क्रम्स में इसको अच्छे से कोट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे रोल्स बनाकर रेडी कर लिए हैं। ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था मैंने। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें रोल्स एक एक करके डालते जाएंगे और फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे। अब इसको दूसरी साइड भी पलटा देंगे ताकि दूसरी साइड भी अच्छे से फ्राई हो सके। तो यहाँ पर हमारे रोल्स फ्राई हो गए हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे आलू पालक के रोल्स बनकर रेडी हो गए हैं। अगर आपको मेरे रेसिपीज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए कीप वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।